Hey everyone, welcome back to Investopedia India, World of Wealth Creation with Shefali Garg. Guys, 197 Communications या फिर पेटीएम, ये स्टॉक या ये आईपीओ जब से लॉन्च हुआ है तब से न्यूज़ में बना हुआ है, इन्वेस्टर्स को टेस्ट कर रहा है। तो आज के वीडियो में हम एनालाइज करेंगे इस कंपनी को, इसके कॉन्स एंड प्रॉस को, and at the end of the video we would be discussing the strategy. Strategy उन लोगों के लिए जिन्हें ये आईपीओ में अलॉट हुआ था, स्ट्रेटेजी उन लोगों के लिए जिन्होंने अलॉटमेंट के वक्त जिन्हें नहीं मिला था लेकिन लिस्ट होने के बाद इसे लिया है, लिस्ट होने से लेके अब तक के 4 मंथ्स के पीरियड में, एंड स्ट्रेटेजी उन लोगों के लिए भी जो अब सिंस ये स्टॉक ऑलमोस्ट 70% टैंक हो गया है, 70% प्लंग हो गया है since the time it was listed उस रेट से, उन लोगों के लिए जो अब इसे एक अपॉर्चुनिटी लेके इसमें एंट्री करना चाहते हैं, इन सभी लोगों के लिए स्ट्रेटेजी हम डिस्कस करेंगे। गाइस यस, ये 197 कम्युनिकेशन या पेटीएम का आईपीओ नवंबर 8 2021 में लॉन्च किया गया था एंड इश्यू प्राइस वाज 2150। नवंबर 18 2021 को ये लिस्ट हुआ था। एनएसई में लिस्टिंग रेट वाज 1950 एंड बीएसई में लिस्टिंग रेट वाज 1955। तो जो इश्यू प्राइस था उससे नीचे ये लिस्ट हुआ था। ये जब आईपीओ आया उस टाइम पे डीआरएचपी या फिर अगर हम किसी भी एनालिस्ट को सुने, सब जगह इट वाज क्लियरली कम्युनिकेटेड कि जो इश्यू प्राइस है स्टॉक का वो थोड़ा सा ओवरवैल्यूड है, ओवररेटेड है stock, and investors should be cautious while applying for this IPO. लेकिन फिर भी ये जो आईपीओ था वो रिटेल कैटेगरी में 1.7 टाइम्स एंड इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में 2.8 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हुआ था। Reason being the timing of the IPO. Yes, timing of the IPO was such जब मार्केट में आईपीओस को लेके पॉजिटिव सेंटिमेंट एंड लिक्विडिटी ये दोनों ही चीजें भर भर के थी और इसीलिए आईपीओ ओवर सब्सक्राइब हुआ। नाउ आज के डेट पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है 520 रुपीस पे। सो एज आई सेड कि ऑलमोस्ट 70% प्लंग कर चुका है अपना इश्यू प्राइस 2150 के रेट से ये स्टॉक। तो इस टाइम पे आप लोगों के लिए, और अभी भी रोज आप देखोगे पेटीएम पे कोई ना कोई न्यूज होती है। अभी रिसेंटली कल बीएसई ने वार्निंग इश्यू करी थी पेटीएम को। क्यों? क्योंकि कॉन्टिन्यूसली इसका स्टॉक प्राइस गिरता जा रहा है and this is a threat for investor and investors money. तो ये सिचुएशन क्यों आई, कैसे इससे डील करना है, ये सारी चीजें आज के वीडियो में हम एनालाइज करने वाले हैं।
उसके पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरा चैनल फॉलो करते हैं, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या फिर फर्स्ट टाइम आप आज मेरा चैनल या मेरा वीडियो देख रहे हो तो प्लीज नीचे subscribe and bell button press करके इसे सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपका कोई फ्रेंड फैमिली में है जो पेटीएम को लेके बहुत टेंशन में है तो उन्हें भी ये वीडियो फॉरवर्ड कीजिए। हमारे बहुत सारे कस्टमाइज्ड प्लान्स हैं जो आप लोगों के फीडबैक, आप लोगों की कमेंट्स, आप लोगों के कॉल्स के बेसिस पे हम डिज़ाइन करते हैं। उन प्लान्स के डिस्क्रिप्शन देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं जिसमें सारी डिटेल्स दी हुई है। Join Button के थ्रू आप trader, investor and the most loved multibagger plan ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कस्टमाइज्ड वे में portfolio review, portfolio management, trade related services, ये सारी चीजें हमसे लेना चाहते हैं, Multibagger प्लान्स ईयरली बेसिस पर डिस्काउंटेड रेट्स पे हमसे लेना चाहते हैं, इन सारी चीजों के लिए आपको हमें कांटेक्ट करना होगा nine eight two one six double one double six seven पे। Yes, nine eight two one six double one double six seven पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हो या फिर कॉल कर सकते हो। आप हमें मेल भी कर सकते हैं Investopedia India zero at the rate Gmail dot com पे। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ये बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपके पास में पेटीएम का स्टॉक है या नहीं, आपको आईपीओ में अलॉट हुआ था, आपने बाद में मार्केट में परचेज किया या फिर आप अभी फ्रेश एंट्री करने का सोच रहे हो। आप तीनों में से कौन सी कैटेगरी में लाई करते हो। So guys now let's start. देखिए, जो लोग मुझे रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं उन्हें ये बहुत अच्छे से पता होगा कि मैं हर बार जब भी कोई आईपीओ से रिलेटेड वीडियो बनाती हूँ या रिसेंटली जिस कंपनी का आईपीओ आया है उसके बारे में बात करती हूँ, तो मैं आप लोगों को हमेशा कहती हूँ कि D R H P draft red herring prospectus is the document जिसको रिव्यू करना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी आईपीओ में अप्लाई करने के पहले। और अगर मैं किसी आईपीओ के आने के पहले अगर मैं ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस अच्छी तरह से एनालाइज कर पाती हूँ तब मैं उस पर वीडियो बनाती हूँ। अगर मुझे टाइम नहीं मिलता तो मैं उस पर वीडियो नहीं बनाती, क्योंकि सी ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस एक डॉक्यूमेंट है जो किसी भी कंपनी को सेबी को सबमिट करना जरूरी है, जिसके बेसिस पे, जिसके रिव्यू के बेसिस पे सेबी नोट देता है कि यस आप आईपीओ लेके आ सकते हो, नहीं आ सकते, किस रेट पे अपना आईपीओ लेके आ सकते हो। नाउ ये जो ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस है इसमें जो कंपनी है वो कोई भी इंफॉर्मेशन हाइड नहीं कर सकती। उसमें कैटेगोरिकली रिस्क फैक्टर्स का क्लॉज रहता है जिसमें कंपनी को अपने नेगेटिव्स देने होते हैं, फाइनेंशियल्स का क्लॉज होता है, इंटेंशन, मोटिव, क्यों आप आईपीओ लेके आ रहे हो, सारी चीजें उसमें मेंशन करनी होती है। तो कंपनी कुछ छुपा नहीं सकती। अगर आप उसको केयरफुली पढ़ो तो आपको पता पड़ जाता है कि ये स्टॉक या ये आईपीओ कैसा परफॉर्म करने वाला है, ये पॉजिटिव लिस्टिंग करेगा या नहीं, ये फ्यूचर में आपको अच्छे रिटर्न्स देगा या नहीं, इसमें आपको Short Term के लिए इन्वेस्ट करना है या Long Term के लिए।
कैसे, आइए देखते हैं। देखिए, ये स्निपेट मैंने ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस DRHP से ही लिया है। इसमें क्लियरली ये लिखा है कि फ्रेश इश्यू जो है इस आईपीओ का वो है सिर्फ 83,000 million, wherein offer for sale is 1 lakh million. Now what is offer for sale? जो लोग ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, जो इन्वेस्टर्स है, वो एग्जिट करने के लिए अपने शेयर्स वो बेच रहे हैं। और फ्रेश इश्यू होता है जो फ्रेश कंपनी फंड्स जनरेट कर रही है, जिसमें फ्रेश शेयर्स अलॉट किए जा रहे हैं। नाउ ऑफर फॉर सेल का इतना बड़ा अमाउंट क्या ये शो कर रहा है कि जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स है, मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि अगर प्रमोटर या इन्वेस्टर को ये यकीन है कि उनकी कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है, जो फाइनेंशियल्स है, जो वर्किंग है, वो सही चल रही है, वो फ्यूचर में अच्छा कर सकती है, तो वो 100% एग्जिट ऑप्शन नहीं लेंगे, वो कंपनी से एग्जिट नहीं करेंगे अनटिल एंड अनलेस उन्हें ये डाउट हो कि कंपनी अच्छा करेगी या नहीं। तो ये एक तो जो इन्वेस्टर्स एग्जिट कर रहे हैं, ये एक अलार्मिंग सिचुएशन थी। सेकंड, अगर हम बात करें फ्रेश इश्यू की भी, कि फ्रेश इश्यू में जो पैसा आने वाला है, आप नीचे वाला स्निपेट देखिए, उसमें क्लियरली इसका ऑब्जेक्टिव दिया है, कोई मेजर रीजन नहीं दिया, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए, नए बिजनेस इनिशिएटिव्स में इन्वेस्ट करने के लिए, अपना अच्छे से और वर्किंग करने के लिए, बेसिकली उन्हें वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट थी। दैट मीन्स कि कंपनी अभी नॉर्मली रन नहीं कर पा रही है और नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए उन्हें पैसों की रिक्वायरमेंट है, यानी कि कंपनी में कहीं ना कहीं कैश क्रंच है, इन्वेस्टर्स बाहर जा रहे हैं, कंपनी में कैश क्रंच है, कंपनी सर्वाइव नहीं कर पा रही। अगर नॉर्मल कंडीशंस में मैं एक बिजनेस वुमन हूँ, मुझे अपना आईपीओ लेके आना है, अगर मुझे पता है मेरे प्रोडक्ट में दम है, अभी थोड़ा सा सिचुएशन डिफिकल्ट है पर मैं सर्वाइव कर सकती हूँ, तो मैं ऐसे टाइम पे, ऐसे नेगेटिव टाइम पे अपना आईपीओ नहीं लेके आऊंगी। जब कंपनी अच्छी होगी तब, जब अच्छा परफॉर्म करी होगी तब अपना आईपीओ लेके आऊंगी, अगर मुझे लॉन्ग रन में सर्वाइव करना है। पर अगर सिचुएशन ऐसी है कि अगर मुझे इमीडिएटली फंड्स नहीं मिले तो मैं सर्वाइव नहीं कर पाऊंगी, और मुझे सबसे इजी तरीका या सबसे अच्छा तरीका फंड्स रेज करने का है कि मैं मार्केट में अपना आईपीओ लेके आ जाऊं, क्योंकि मार्केट में सेंटीमेंट बहुत अच्छा है और मेरी कंपनी का ब्रांड वैल्यू बहुत अच्छा है, लोग डे टू डे में मुझे जानते हैं। पेटीएम का सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट ये रहा कि लोग उसे जानते थे, हर कोई पेटीएम यूज कर रहा था for making payments and all. तो ये हर every individual, specially retail category investor में, everyone was aware with the company and its functioning. तो ये एक पॉजिटिव रहा। सेकंड, अगर मैं आईपीओ लेके भी आ रही हूँ तो उस टाइम पे मैं इतने प्रीमियम रेट्स पे नहीं लेके आऊंगी। इतने प्रीमियम रेट्स पे लेके आने का मतलब था कि उनका इंटेंशन था जितना ज्यादा पैसा यू नो रेस कर सकते हैं इस आईपीओ के थ्रू, जितना ज्यादा फायदा उठा सकते हैं वो हम उठा लेते हैं, क्योंकि इट वाज क्लियरली एविडेंट कि ये बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूड आईपीओ था। अगर हम सेकेंड सिग्नल की बात करें फाइनेंशियल्स, तो फाइनेंशियल्स आप देखो क्लियरली कह रहे हैं कि it is a net loss making company since years 2019, 2021, हर साल नेट लॉस कंपनी ने बनाया है, कोई प्रॉफिट मेकिंग कंपनी ये नहीं है। अगर उसके बाद हम देखें income tax related defaults, debt जो क्लेम करा है लोगों ने, जो कंपनी ने एक्नॉलेज नहीं किया, वो सारा कुछ हो रहा है 522 मिलियन। सो ऑब्वियसली कोई अच्छी कंपनी जो you know, uh, एक अच्छा बिजनेस मॉडल पे जो काम कर रही है वो ये सारी चीज़ें नहीं करेगी। कहीं ना कहीं या तो कैश क्रंच हो या फिर इंटेंशन गलत हो, इन दो केसेस में ही इस तरह के डिफॉल्ट्स होंगे। नाउ इसके बाद में जो रिस्क मैंने आपसे बोला कि डीआरएचपी में एक क्लॉज रहता है, एक कॉलम रहता है जिसमें आपको अपने बिजनेस के सारे रिस्क फैक्टर हाईलाइट करने होते हैं। उसमें जो फर्स्ट रिस्क हाईलाइट की थी पेटीएम या 197 कम्युनिकेशन में, that was we have a history of net losses and we may not be able to achieve profitability. मैंने आपको स्निपेट भी लगाया है, आपकी स्क्रीन पर है, उन्होंने खुद ने ये चीज कहा। एंड द लास्ट सिग्नल या लास्ट फैक्टर इज कि उनका जो बिजनेस मॉडल है वो बहुत ही ज्यादा वैरिड है, आपकी स्क्रीन पर है। They are into everything, as in उन्होंने स्टार्ट किया था सिर्फ एक ई वॉलेट से, एक you know ease के लिए कि पेमेंट कर सके बंदा। They you know bifurcated to everything, banking, insurance, wealth management, gold, e commerce, everything. और ये सारी चीजें कब? जब उन्होंने प्रॉपर लाइसेंसेस नहीं लिए। In a country like India obviously banking के लिए आपको आरबीआई के नॉर्म सेटिस्फाई करने हैं, इंश्योरेंस के लिए आपको आईआरडीआई के नॉर्म सेटिस्फाई करने हैं, आपको हर चीज के लिए you have to be compliant because आप इतने सारे लोगों के पैसे के साथ डील कर रहे हो, which Paytm did not, you know, पहले उन्होंने लाइसेंसेस नहीं लिए, एक एक करके नहीं करा, एक साथ उन्होंने सारी चीजों में एंटर करा and this was the biggest problem. और इसकी वजह से हर दिन उन्हें नए नोटिसेस, नए you know warnings मिल रही है and that is why they are in the news. Now ठीक है, डीआरएचपी में सिग्नल था तो क्यों रिटेल इन्वेस्टर्स तो बुद्धू बन गए, लेकिन क्यों इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने इसमें पैसा लगाया? सी प्लीज अंडरस्टैंड, एक तो होता है वेंचर कैपिटलिस्ट वाला, जो, जो इन्वेस्टर्स है जो बहुत सारे इस तरह के स्टार्टअप्स में पैसा लगाते हैं। तो जो वेंचर कैपिटलिस्ट होते हैं वो किस तरह से काम करते हैं, वो अगर 10 स्टार्टअप्स में पैसा लगा रहे हैं तो वो ये मान के चलते हैं इसमें से एक या दो स्टार्टअप अच्छा करेगी, बाकी डूब जाएँगी। तो वो एक या दो उनको इतना पैसा कमा के दे देगी कि बाकी के डूबने का उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इनका रिस्क एपेटाइट ज्यादा होता है, क्यों? क्योंकि प्रॉफिट मार्जिन ज्यादा होते हैं अगर जो भी एक भी चल गई तो। एंड जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो उनका बहुत कम होता है रिस्क एपेटाइट और वो ये मान के इन्वेस्ट नहीं करते कि हम जितने स्टॉक्स में इन्वेस्ट करें उसमें से एक दो डीलिस्ट हो गए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, या इवन 80% डीलिस्ट हो गए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अंडरस्टैंड, बहुत ज़्यादा, अ, डिफरेंस है दोनों की रिस्क एपेटाइट में, दोनों के एटीट्यूड में। Now coming on to the strategy, देखिए अगर ये रशिया यूक्रेन वॉर के पहले मैंने ये वीडियो बनाया होता, हम लोग ये डिस्कशंस कर रहे होते, तो मैं आपसे कहती कि आप इसको AVERAGE कर लो जब एलआईसी का आईपीओ आने वाला था। लेकिन now situation is totally different. Russia Ukraine war इतने टाइम से चल रहा है, वो एक नेगेटिव सेंटिमेंट ले आया है मार्केट में। उसके अलावा बहुत सारे you know negative sentiment, market is under tremendous pressure और एलआईसी का जो आईपीओ है वो भी पोस्टपोन्ड हो गया है। तो इस टाइम पे you have to be really very careful. सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं वो लोग जिनको आईपीओ में ये स्टॉक अलॉट हुआ था। तो जिन्हें आईपीओ में अलॉट हुआ था, देखिए आप लोगों को जिस रेट पे मिला है उससे ऑलरेडी 70% तो ये, अ, टैंक हो चुका है स्टॉक, तो आपको इतने लॉसेस तो हो ही चुके हैं। तो there is no point 70% loss book करके 30% अमाउंट अपना फ्री करने का। एंड आईपीओ में अलॉट हुआ था तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी आपके पास होगी नहीं। तो for you I would suggest कि आप अभी HOLD करो, ना आप इसे AVERAGE करो, ना आप इसे सेल करो, लेकिन आप इस इंटेंशन से मत HOLD करना कि ये बहुत जल्दी 2150 आपका जो कॉस्ट प्राइस है वो दे-, आ जाएगा और आप एग्जिट कर जाओगे, या ये बहुत जल्दी आपको प्रॉफिट्स देगा, क्योंकि 2150 का रेट अचीव करने में तो इसे पता नहीं सालों लग जाएंगे। एंड I don't know, वो श्योरिटी से आई कैन नॉट से कि वो अचीव भी कर पाएगा या नहीं। बट हाँ, अभी आप इसे HOLD करो। जब चीज़ें बदलती है, जब मार्केट स्टेबलाइज होता है, जब एलआईसी का आईपीओ आने वाला हो, जब पॉजिटिव मोमेंटम हो, आप इसको ट्रैक करो कंपनी को, इसके परफॉर्मेंस को, इससे रिलेटेड न्यूज़ को, और करेक्ट टाइम पे आप इसको AVERAGE ज़रूर करना, क्योंकि 2150 का लेवल बहुत हाई है, वो अचीव करने में इसे बहुत टाइम लगेगा। पर अगर आपने प्रॉपर एवरेजिंग करी तो आपको मौका मिलेगा कि आप डिसीजन ले सको कि आपको इसको नो प्रॉफिट नो लॉस में या थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करके एग्जिट करना है या फिर थोड़ा सा HOLD करना है। ये सारे डिसीजंस आप तभी ले पाओगे। सेकंड कैटेगरी, जिन्होंने मार्केट से खरीदा था, तो किस रेट पे आपने खरीदा है उस पे, अ, you know आपकी स्ट्रेटेजी डिपेंड करेगी। अगर आप अभी नो प्रॉफिट नो लॉस या फिर आप प्रॉफिट में हो तो I would suggest कि आप इसे एग्जिट कर लो। थर्ड कैटेगरी, जो इसमें फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं, उन्हें आई वुड से वेट। ये अभी अपॉर्चुनिटी नहीं है, it may turn out to be a trap. तो this is the time when you should wait and watch and you should track the company, it's working, everything related to the company. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। I hope आप इससे थोड़ा भी बेनिफिट हो सके। अगर ऐसा है प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you so much.